प्यारे बच्चे नमस्ते. पिछले क्लास में हम ज्ञानमार्ग नामक एकांकी के कुछ कुछ अंश पढ़े, ठीक है ना? ज्ञानमार्ग एकांकी के कुछ अंश हम पिछले क्लास में पढ़े. इस एकांकी किसने लिखा है? इस एकांकी किसने लिखा है? असगर वसाहत. असगर वसाहत ने इस एकांकी लिखा है. देखो चित्र. राजकुमार अपने पढ़ाई पूरी करने के बाद, गुरुकुल से अपने पढ़ाई पूरी करने के बाद अपने अपने घर लौट रहे हैं. इसी समय एक घने जंगल के गुजर रहे हैं. इस समय उनके मन में बहुत अहंकार है. वे सोच रहा है कौन बड़ा विद्वान है, कौन बड़ा ज्ञानी है. इसलिए तीन राजकुमारों पर बहस हुई, तर्क हुई. वे अपने अपने मद में वे प्रसक्त कर सकते हैं कौन है बड़ा विद्वान, बड़ा ज्ञानी. इनसे वे कई कारणों से अपने अपने ज्ञान आपस में कहते हैं. इसके बाद वे कह दिया एक परीक्षा हो चले जाए. इसके लिए वे जानवर की हड्डियों पर मांस घाल देने से उसको एक शेर बना सकते हैं, शेर के आ, नमूने बना सकते हैं. और इस शेर के नमूने में राजकुमार एक ने कहा कि उसको प्राण दे सकता है, उसको भी प्राण भी दिया जाएगा.
यह कहते राजकुमार ने कहा कि इसमें प्राण देने से वह हमको खा जाएगा। देखो पाठभाग। राजकुमार एक, अरे हाँ यह तो हो गया। राजकुमार तीन, मूर्खों अब तुम समझो मैं तुम सबसे बड़ा विद्वान हूँ। राजकुमार एक, लेकिन क्या तुम इसमें प्राण भी डाल सकते हो? राजकुमार तीन, नहीं, पर यह तो तुम भी नहीं कर सकते। राजकुमार एक, मैं इसमें प्राण भी डाल सकता हूँ। राजकुमार दो, ऐसा मत करना। राजकुमार एक, क्यों? राजकुमार दो, उसके बाद शेर हमें खा जाएगा। उसके बाद शेर हमें खा जाएगा। देखो चाप, वे क्या कर- किया? राजकुमार दो ने मंत्र पढ़ता है और शेर को शेर के ऊपर मांस, रक्त और घाल मढ़ सकते हैं। इस समय एक एक शेर के रूप और शेर के नमूने बना गया। इस बनाकर राजकुमार तीन ने कहा, तुम समझ सकते हैं मैं एक बड़ा विद्वान है। मैं एक बड़ा विद्वान होने को इसी तरह करने से तुमको मालूम हो सकता है। यह सुनकर राजकुमार दो ने कहा, इसमें हम प्राण भी डाल सकता है, इसमें प्राण भी डाल सकते हो। ये सुनकर राजकुमार एक ने कहा, ऐसा मत करना, ऐसा मत करना। क्यों? ऐसा करने से शेर को हमें खा जाएगा। ये एक शेर का नमूना है। बच्चों तुमको समझा है ना, ये एक शेर का नमूना है। इस शेर के नमूने पर प्राण देने से शेर असली शेर बना जाएगा, ये असली शेर बनेगा। इस समय शेर हमको खा जाएंगे, इसलिए ऐसा मत करना। कौन कहा? राजकुमार एक ने कहा। देखो अगला भाग। पर मुझे तो सिद्ध करना है कि मैं तुम दोनों से बड़ा विद्वान ज्ञानी हूं।
राजकुमार तीन, नहीं नहीं, शेर हमें खा जाएगा। राजकुमार एक मंत्र पढ़ता है और शेर जीवित हो जाता है। शेर दहाड़ कर उनकी तरफ बढ़ता है। वे बचने की कोशिश करते हैं। राजकुमार दो, अब हम बच नहीं सकते। राजकुमार तीन, शेर हमें खा ही जाएगा। राजकुमार दो, अरे वह देखो कौन आ रहा है। उसको मालूम है शेर हमें खा जाएगा। ऐसे करने से वे स्थापित करने हैं कि वे दोनों बड़ा विद्वान हों। राजकुमार दो ने कहा, ऐसे करने से वे हमको खा जाएगा, अब हम बच नहीं सकता। यहाँ राजकुमार तीन ने कहा, शेर हमें जा खा जाएगा। असली शेर बना जाता है, उसको प्राण भी देता है, इसलिए शेर हमको खा जाए खा जाएगा। सब बहुत डर से वहां खड़े हैं। तीन राजकुमारों बहुत डर से वहां खड़े हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण क्या है? शेर उसको खा जाएगा। शेर को प्राण देते हैं, प्राण जीवन, प्राण प्राण देते हैं, इसलिए असली शेर बना जाता है और यह शेर इस तीन राजकुमारों को खा जाएगा। और क्या किया? इसी समय उनके गुरुजी आते हैं, उसके गुरुजी आते हैं, उसके पास गुरुजी आता है। गुरुजी को देखने से सब खुशी हुई, गुरुजी के देखने से सब खुशी हुई और वे कहते हैं, गुरुजी हम लोग संकट में पड़े हैं, गुरुजी हम लोग संकट में पड़े हैं, संकट, आपत, विपत, हम संकट में पड़े हैं। क्यों वे संकट में पड़े? वे क्यों संकट में पड़े? देखो चात, कौन संकट में पड़े? हाँ, ये तीन राजकुमारों संकट में पड़ो पड़े। इसके कारण असली शेर उनके सामने खड़े हैं, इसलिए उसका प्राण नहीं बच सकते, उसका प्राण हाँ संकट में है, इसलिए वे गुरुजी से इस प्रकार कहा। देखो पाठभाग।
मैं गुरु, मैं जानता हूँ। राजकुमार एक, गुरुजी हमारी जान बचाइए। गुरु, मुझे मालूम था कि तुम लोगों के अंदर अभी अहंकार बहुत है और तुम अपने ज्ञान का नुकसान भी कर सकते हो, इसलिए मैं तुम लोगों के पीछे पीछे आ रहा था। राजकुमार एक, गुरुजी मुझसे बड़ी गलत हो गई, शेर हम सबको खा जाएगा। गुरुजी अब मैं अपने ज्ञान से इस शेर को बकरी बना दूंगा। गुरु मंत्र पढ़ता है, शेर बकरी बन जाता है और मिमियाने लिखता है। गुरुजी शिष्यों ध्यान रहे, वह ज्ञान जिससे अपनाया दूसरों को नुकसान हो ज्ञान नहीं बल्कि अज्ञान है। ज्ञान तो सबकी भलाई के लिए ही होता है। सभी अभिनेता एक साथ कई बार कहते हैं, ज्ञान तो सबकी भलाई के लिए ही होता है। देखो चात क्या हुआ, गुरुजी को सब मालूम है, गुरुजी को सब जानता हूं। कारण क्या है? वह गुरुजी है। इस तीन राजकुमारों के मन में अहंकार है, अहंकार है, ये गुरुजी को मालूम हुई, इसलिए गुरुजी उसके पीछे आ रहा था। और गुरुजी कहते हैं ये मुझे जानता हूं। तीन राजकुमार इसी प्रकार होने से गुरुजी को मालूम हुआ उसके मन में अहंकार भी है। और गुरुजी कहते हैं हाँ मुझे मालूम था तुम्हारे मन में अहंकार है। जिस ज्ञान अपनी भलाई के लिए उपयोग होता है वह है ज्ञान है, और दूसरों के दुरुपयोग करता है यह अज्ञान है। उनके मन में अहंकार भी है, ये गुरु को मालूम हुई, इसलिए गुरु इसी समय इसी अवसर पर यहाँ आया। कहाँ आया? जंगल पर आया। जंगल की अवस्था कैसे है? जंगल में तीन राजकुमार संकट में पड़े हैं। संकट में पड़ने का कारण क्या है? वे अपने हाँ, अहंकार से इस शेर को प्राण दिया, इसलिए वे असल शेर बना जाता है। मालूम है, असल से बना जाता है। इसी समय वे तीन राजकुमारों ने कहा, गुरुजी हमें गलती हो गई, हमें गलती हो गई, मुझे माफ कीजिए।
इसके बाद गुरुजी क्या किया? गुरुजी कहता है हाँ मैं एक मंत्र पढ़ने से उस शेर को बकरी बना दूंगा, बकरी बना दूंगा। देखो चित्र, उसको बकरी बना दूंगा। गुरुजी उसको बकरी बनते हैं। इस समय शेर का मुख बकरी के रूप में बन गया। बकरी मिमियाने लगती है। इसी समय सबको बहुत खुशी हुई। क्या हुआ? शेर के मुख, हाँ, शेर के चेहरा के स्थान पर बकरी का चेहरा बना जाता है, इसलिए वे बहुत खुशी हो गई। इसके बाद गुरुजी ने उससे कहता है, तुम्हारा ज्ञान अज्ञान है, तुम्हारा ज्ञान अज्ञान है। क्या है? ज्ञान दूसरों की भलाई के लिए ही होता है। तुम्हारा ज्ञान जिससे नुकसान कर सकते हो, इसलिए तुम बहुत संकट में अब पड़े। इसलिए तुम यह चिंता करो, सबकी ज्ञान सबकी भलाई के लिए है, इसलिए किसी तरह उसका ज्ञान आ, नुकसान नहीं कर सकते। देखो चार, एक ज्ञान के बारे में कुछ वाक्य, हर एक में कुछ ना कुछ ज्ञान है। ज्ञान बाहरी दिखावा नहीं है, ज्ञान सबकी भलाई के लिए है। अहंकार से ज्ञान असफल होता है। देखो एक बार भी, हर एक में कुछ ना कुछ ज्ञान है। ज्ञान बाहरी दिखावा नहीं है, ज्ञान सबकी भलाई के लिए है। अहंकार से ज्ञान असफल होता है। हमारे मन में अहंकार हो तो सब ज्ञान असफल होता है। हमारे मन में अहंकार हो तो सब ज्ञान असफल होता है। इसलिए ज्ञान अच्छी तरह से उपयोग करो और ज्ञान सबकी भलाई के लिए भी उपयोग करो। यह संदेश इस एकांकी से हमसे मिलते हैं। आज का क्लास समाप्त होती है। अच्छा, धन्यवाद।